मॉनिंग एब्रिवन कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत ज़्यादा अच्छी हूं और मैं अभी जा रही हूं जिस खाम के लिए आई थी वहां मैं कल नहीं जा पाई क्योंकि मुझे कल आते आते ही शाम हो गया था और जहां जाना है मुझ से तो कल जा के फी जीटार आना पॉसिबल नहीं था इसलिए मैं नहीं गई बट हाँ अभी जा रही हूं अभी सुबग आई थिंक नौ बज रहे हैं और साथ में जा रहा है बेटा कि कुछ फूट्स बगेरा भी घर के लिए लेने हैं तो इसको दे के और मैं घर वापस भे सकल पर नहीं जीएगा बहुत ज्यादा चंट है तो चलिए चलते हैं बाहर पैड़ दिख रहा है आपको यहां अरे यार मज़ा आगया देखे एक किलो ही दीजिएगा ज्यादा नहीं एक किल आड़ा इस नहीं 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 एक किलो चालीस में चालीस निकाल के दिखाईए पहले बाई और इतनी ज्यादा गर्मी है बिहार में है ठंटी और यहां आने के बाद गर्मी इतनी ज्यादा लगए हम लोगों को जो फूट्स लेना था वो ले लिए अब बेटों को बैठाते हैं गारी पे क्योंकि घर से थोड़ा दूर आया थे सब्सक्री मंडी यहां से लेने के लिए जो चीज़ चाहिए था हम लोगोंने ले लिया है अभी से पहले आटो में बैठा कर भेज दूँ करनी है यहां बहुत जादा और अभी चल रही है इनकी नास्ता क्योंकि यह मेरे साथ है और इनका डिमांड ना हो कि यह बाहर खाएंगे जो चीज़ें लेनी थी वमेने ले लिए और इस अभी नास्ता कर रहा था नास्ता कटा वह भोही चुका यह तरस बजने वाले हैं तो मैंने बोला कि चल भाई तो खा ले पहले उसके बाद ही जाना ही कि यह मेरे साथ है और इसकी परमाई सु रहे कि रहेगी दो बस यह खा कि मैं क्यों पहन के आई हूं कि इसमें इतनी जादा मुझे घर्मी लग रही है यहां का वेदर बिल्कुल चेंज है बहुत जादा गर्मी है यहां को बहुत ही जादा लिपते हो थोड़ी देर में आपसे अभी मैं घर आ गई हूं जी हमें अभी जस्ट आई हूं मतलब तो खड़ीद देंगे और यह खिचडी कोई ऐसी वैसी खिचडी नहीं है यह बंगाल का सबसे फेमस है जो किया प्रशाद के रूप में मिलता है आप लोगों को पहले मैंने बताया है तो मैं आज घर के बगल में गुजरंग वली का और माकारी का मंदिर है तो आया दिन को और इसका स्वाद एनी डाइम आपको एक जैसाई देखने को मिलता है मतलब आसम मैं इसको फटाफट फिनिस करूँगी और घर पे बनेगा गाजर का हल्वा जो कि मैं बनाऊंगी क्योंकि यहां पे और कोई मिड़ी तरह गाजर का हल्वा नहीं बनाता है मैं प्राउड तो पहले मैं इसको फिनिस करती हूं वैसे तो मैं पुड़ी टायर हो चुकी हूं बड़ हल्वा बनाने के बाद ही में बेड़ पे रिलेक्स करने जाएं कि एक बार ठकान हो जाने के बाद ना कोई काम नहीं होता है तो पहले मैं प्रशाद अपना इंजॉय कर दी हूं फिर तो पानी लाओ ममा पानी पीए बिटा और यह हमारा गाजर का हलवा यहां पर रेडी हो रहा है मैंने सिंपल इस पहले गाजर को जो ग्रेट करके रखा गया था उसको बिना कुछ डाले हुए बस मैं लगबक 15 मिनट से भून रही हूं अब यह पानी जो है वो सोख रहा है तो थोड़ा और हम इसे सुखाएंगे यह देखिए पानी अब नहीं निकल रहा है ज्यादा नहीं तो बहुत साड़ा पानी ता इस पानी को हम लोग सुखा देंगे अच्छे से उसके बाद अगे का परॉसेस करेंगे और यह देखिए मिरे भादास को यह बना रहे हैं घृट वाला खीर बना रहे हैं यह बोले कि आज क्थम कर दीर Shinyae तो मैं यहां हूं तो आज मैं बनाहूंगा खिर तो एक तरफ भr"... ब्याच्विंद्स एंगे हैं दूसी तरफ मैं किसका ब我想 और अब मैं डालूंगी मैं आदा लिटर दूद लिया है ज्यादा दूद नहीं लिया है क्योंकि धो किलो मैं गाजर लिया आप मैंने पुरा पानी अब इस दूद को मैंने डाल दिया है और इसके साथ मैं एड करोंगी चीनी अगर मिल्क मैड यूज करते हैं तो ये दूद को पुड़ा सूख जाने दीजिएगा उसके बाद यूज किजिएगा बट मैं यहाँ डालूँगी चीनी क्योंकि हम लोग देशी आदमी हैं और हम लोग देशी तरीके से बनाते हैं तो रुखिये मैं चीनी पे लेलाती हूं और यह हमारी चीनी और यहाँ पे में कोई भी कॉप से नहीं नापने हूं बोलता है ना घर के लोगों का खाना अपने अंदाज से बनता है कि इतना में मिठा हो जाएगा आप लोग इसी साब से डाल के बनाने जिएगा मैं ज्यादा मिठा नहीं बनाऊंगी अगर कम मिठा लएग इसको भी हम लोग कर लेते हैं उसके बादे मिलती हूं आपसे हम लोगों का अलमुस्ट दूर्स सूख गया है तो अब मैं इसमें डालूँगी लाष्ट में खुआ जी हां मावा इसको मैं लास्ट में डालूँगी और इसको अच्छे से मिला दोंगी पतलब समझे है कि हमा और फोड़ा इसको पांच मिनट और हम लोग भूनेंगे लास्ट में फीडी लाइचे डालेंगे तो इसको हम लोग अच्छे से पहले भूनते हैं पांच मिनट यह देखिए मेरे हलवे का सकलव हो इतना डिलिसीयोस बनाया यार लुकेड इतना यम लग रहा है न यह और मैंने इतना अच्छे अंदाथ से घीर आलाए कि आप देखिए ज़्यादा छोड़ भी नहीं रहा है और यह हलवा जो है वो सट भी नहीं रहा है और आप देखे कि क्या कलर आया है मेरे हलवे का और कितनी इजी तरीके से मैंने बनाया है तो आप इस तरीके से हलवा बनाईए और अपने घर में बनाईए और सबको खिलाईए क्योंकि मैं भी सबको टेस्ट कराने वाली हूं कि कैसा बनाए ठीक है तो सरा ठंडा वजा उसके बाद में टेस्ट करा कि या फिर मैं देती हूं मेरा जो बेटा रिकॉर्ड कर रहा है अभी उसी को टेस्ट काने के लिए वहीं बताएगा कि एक्जाक्टली बना कैसा है हलवा ठंडा कर लो अगर नहीं यार तुम उठाओ ना चमज में उफूक के खा लेंगे थोड़ा सा उठाओ देखना जले ना और अब देंगे पापा अपना राय की कैसा बनाया हल्वा कैसा है स्वीट थोड़ा सा कम है वाकी टेस्ट वगड़ा कैसा है मज से ना तुम कर देखो मजा या एदा मच्छा बनाया है मीठा ठीक ना चालो नहीं आओ ज़िए हाल आओ तो झाल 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 झाल